अलो दोस्तों कैसे हैं सभी आसा करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे जैसा कि लास्ट वीडियो में हमें आपको बताया था SSC की सिलेवर्स के बारे में और ये भी बताया था कि SSC महज एक सपना रह जाएगा यदि हमारी इंग्लिस भी करहती है तो मैं आज आप लोग को SSC की जो इंग्लिस है वो बेसिकली किस-किस पोर्शन को टच करती है आपको मैं बता थूं कि SSC की जो इंग्लिस है वो तीन पार्ट में ड़ाइड है नमबर फस्ट है ग्रामर सेकंड बोकैब और थाइड है आपका रीडिंग कॉम्प्रियंजन तीन पार्ट में आपकी इंग्ल जबूत होनी चाहिए ताकि हम SSC को क्वालिफाई कर सके हैं यानि जो SSC का जो आपका एक्जाम है उसमें जो इंग्लिस का पोर्शन है वो किन किन टॉपिक्स को टच करता हुआ चलता है नमर फर्श्ट है आपकी बर्ब वो भी कैसी पहले basic वाली भी है आपकी बर्ब इसके बाद है आपका tense आप जानते ही है tense पड़े ही होंगे थार्ड है आपका passive voice active and passive voice होता है फूर्थ है आपका narration, diet and diet बोले जाता है इसको फिफ्थ है आपका chapter question tag अगला है आपका subject verb agreement इसमें क्या होता है कि subject और verb के 20 के जो सामंचस होता है वो इस chapter की बारे में discuss किया जाता है इसके बाद है आपका conditional sentences यह भी आपने intermediate में काफी अच्छी तरीकी से पढ़े होंगे और फिसके बाद आती है verb वो अभी मैंने आपको verb basic बताईती इसके बाद आपकी verb advance है कुल मिला कि आपको English में verb chapter को अच्छे से समझ के चलना है क्योंकि verb chapter ही काफी important है आपकी grammar के तौर पर ठीक है न इसके बाद आपका noun, pronoun, adjective, conjunction, article, preposition एड़ब और इसके बाद अगला chapter होता है कि इसमें आपको क्या बताया जाता है कुछ सब्द दिये जाते हैं उसमें confused या misused किस तरीके से गलतियां दी जाती है जैसे for example आपका describe describe माना क्या होता है बरन करना describe के साथ आपको exam में about लगा के देंगे जो कि आपका गलत होता है कि describe के साथ about का प्रियोग नहीं होता है लेकिन आपको exam में लगा के देते हैं इस तरीके से एक आपका portion या जाता है इसके बाद बुकेब बाला है बुकेब में क्या क्या आता है synonyms आते हैं antonyms आते हैं one word substitution आते हैं और one word substitution आपके मतलब क्या होते हैं इसमें आपको एक बाक दिया जाता है और इसमें आपको फिर एक सब्द पूछा जाता है for example जैसे a person who is unable to pay his debt मतलब एक बैक्ती जो अपना कर्ज चुकाने में able नहीं होता है मतलब वह सक्चम नहीं होता है that is called insolvent उसको बोला जाता है दिवालिया बोला जाता है idiom and phrases होते हैं और आपके miss spelled वाला भी आपका एक portion है जो कि आपका book app में बताया जाता है और आप जो एक pdf देख रहे हैं वह आपकी नीतू सिंग में की केडी केंपस की book है मैं अपने चैनल path to ग्यान पर इस book का analysis मतलब इस book को आपको read कराऊंगा तो जुड़े रहिए आपके अपने चैनल path to ग्यान से जिसमें आपको ssc के नजरिये से grammar मैं काफी help मिलने वाली है बादा करता हूँ आप एक दिन आप लगाता तीन महीने पढ़ने के बाद आप एक दिन अपनी इंगलिस की grammar को काफी मजबूत कर चुके होंगे चैनल को लाइक करें शब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेर करें थैंक यू